Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, जैसा कि सीबीसीएस का एग्ज़ाम business maths का है और ये वो स्टूडेंट है जिनका ईआर आया हुआ था, और आप सभी स्टूडेंट को अब ये बताने की जरूरत नहीं है कि क्या-क्या गलतियाँ हो सकती हैं, क्योंकि ऑलरेडी आपसे गलतियाँ हुई हैं और जिसकी वजह से आपका बैक आया है। अगर आप उस चीज़ को बस रिपीटेशन नहीं करनी उस मिस्टेक को। आप में से कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जिन्होंने कि इसकी जो है क्लासेस नहीं ली थी और सिर्फ और सिर्फ यही सोचा कि लास्ट के दो साल के क्वेश्चन को देख के चले जाते हैं और एग्जाम में हम इसको अटेम्प्ट कर लेंगे। लेकिन वो जब आप क्वेश्चन पेपर में गए तो कुछ भी समझ में नहीं आया होगा आपको, क्योंकि वो चीज़ वो नहीं है जो कि आपने बारहवीं में की है, ये बिल्कुल अलग है उससे। ये एप्लीकेशन है, ये business maths है, ये मैथ्स नहीं है। तो वहाँ पर आप उस पेपर के साथ में कुछ कर नहीं पाए, और जिन्होंने उस दो पेपर को कर भी लिया तो इससे इतना नहीं हो गया कि आप एग्जाम में पास भी हो सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं हो सकते। और business maths में आपके मार्क्स कोई एक दो नंबर से आप नहीं रहे होंगे, या बिल्कुल यहाँ पर आर पार की कहानी हुई होगी, या तो पाँच सात दस पंद्रह नंबर, क्योंकि यहाँ पर मार्क्स मिलते ही आपको कुछ उसी के अकॉर्डिंग ही है। और एक तो वो स्टूडेंट जिन्होंने क्लासेस नहीं ली थी उनमें से बच्चों का जो है बैक आया हुआ है, और दूसरा वो स्टूडेंट जिन्होंने क्लासेस तो ली लेकिन लास्ट मोमेंट पे क्लासेस ली, लास्ट के पंद्रह दिन या लास्ट के एक महीने में। और ये बात मैं आपको फिर से कह देता हूँ कि वो गलती अगर आप फिर रिपीट करते हो कि लास्ट के महीने या लास्ट के पंद्रह दिन में आप क्लासेस लेते हो, तो फिर से रिजल्ट वही सेम रहने वाला है, क्योंकि business maths का syllabus जो है बहुत बड़ा रहने वाला है। जैसा आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके पास है business maths है, तो अगर इस कोर्स के अंदर आप जाते हैं और मैं बात इसके कंटेंट की अगर मैं करूं, ये देखें, ये देखिएगा, तो आपके पास में क्वेश्चंस के अंदर कंटेंट बहुत ज़्यादा है इसका। मैं लेटेस्ट क्लास की बात करूं बच्चे, तो आप यहां पर देखेंगे लेटेस्ट क्लासेस में आपके पास में रिवीजन भी है, असाइनमेंट भी है, कैलकुलस भी है। कैलकुलस में अगर आप जाते हैं तो कैलकुलस वन और कैलकुलस टू है। कैलकुलस वन में अगर आप जाते हैं तो ये कुछ आपके पास में टॉपिक्स हैं, zero one classes, zero two, zero three, zero four, zero five, zero six, और इवन आपके पास में सिर्फ क्लासेस ही नहीं है, उसकी आपको पीडीएफ भी हम अरेंज कर रहे हैं। जो पढ़ा रहे हैं उसकी पीडीएफ भी, जो क्लासेस में चल रहा है उसकी हम पीडीएफ भी आपको दे रहे हैं। तो इस तरीके से आपके पास में, इस तरीके से आपके पास में कुछ क्लासेस है। और इसके साथ साथ में ये बेसिक इंट्रोडक्शन है, जो इन बच्चों का मैथ्स बैकग्राउंड नहीं रहा था उन बच्चों के लिए बेसिकली मैंने बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाया है आपको कि डिफरेंशिएशन में चेन रूल कैसे अप्लाई होता है, प्रोडक्ट रूल क्या होता है। तो बिल्कुल बेसिक से क्लासेस हैं, जिनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं था वो बच्चे भी इजीली इसको सीख सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, आपके पास में लगभग लगभग आप मान के चलें कि एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन का टॉपिक आपका एक अलग है। उसके बाद अगर आप देखते हैं एडवांस कैलकुलस है आपके पास में, matrix, और इस तरीके से matrix में आप जाएंगे, बेसिक टर्म्स ऑफ matrix. ये क्लासेस देखिए कितनी क्लासेस हैं, क्लासेस देखो बच्चे आप, कितना बड़ा syllabus है आपका। ये matrix ही चल रहा है अभी आपका, ये matrix ही चल रहा है आपका। ये देखिए कितनी क्लासेस हैं एक एक यूनिट के अंदर। तो लगभग लगभग आपका पिचासी से सौ घंटे के आसपास का syllabus है, मतलब कि मान के चलिए तीन महीने का, और आपके पेपर में तीन महीने बचे भी नहीं है, तीन महीने के आसपास आपके पेपर में बचे हुए हैं, और तीन महीने का आपका syllabus ही कवर करना है। तो वही मिस्टेक दोबारा अगर आपके रिपीट होगी तो रिजल्ट भी आपका सेम रहेगा। इसलिए अभी जिसको कोर्स लेना है, जिनको पास बच्चे को बैक आ चुकी है, तो सर आपको मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि क्या-क्या आपसे मिस्टेक हो सकती है। कोर्स लेने का मतलब है कि लेना है तो अभी ले लो, अदरवाइज लास्ट के मंथ या लास्ट के फिफ्टीन डेज में लेकर के उसका आपको कोई फायदा नहीं मिलने वाला है। सत्य घड़ी में ये मैं आपसे कह रहा हूं। दूसरी बात कि आपके जो डाउट्स आएंगे वो डाउट्स आप भेजिएगा, उस डाउट्स को मैं फिर आपको सॉल्व करवाऊंगा, लेकिन क्लासेस आपको रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी, क्लासेस लाइव नहीं रहेंगी। दूसरी चीज आप इस बात के लिए ध्यान रखेंगे, जिनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं था, शायद वो कहते हैं हम इस वजह से फेल हो गए, बट बच्चे आप क्लासेस को टाइम देकर के पढ़ेंगे तो सब कुछ समझ में आएगा। और मैंने पढ़ाने वक्त में इस चीज़ को कंसीडर नहीं किया है कि बच्चे को जो है मैथ्स बैकग्राउंड होना ही चाहिए पीछे। मैं ये कंसीडर करके चला हूँ कि बच्चे का मैथ्स बैकग्राउंड बिल्कुल भी नहीं रहा, तो मैंने एक एक चीज़ आपको बताया कि ये चीज़ क्या होती है और ये चीज़ें क्या होती है, बेस बना करके फिर मैंने उसको, उसको जो है bcom लेवल पर आपको लेकर के आया हूँ। तो उन बच्चों के लिए बड़ा कंफर्टेबल रहने वाला है जिनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं था। तो ये आपके पास में कोर्सेज आपके सामने है, पिचानवे से लेकर सौ घंटे तक का आपका कुल मिलाकर के syllabus आपका पहुंच सकता है। तो इसलिए आप जो है वीडियोस आपके पास में हैं, इसलिए आप टाइम पर इन चीज़ों को कवर करें। हाँ जी बच्चे, तो बात करते हैं आपके सीबीसीएस के syllabus की। ऑलरेडी आप syllabus से अवेयर हैं, लेकिन फिर भी एक बार मैं बता देता हूँ कि क्या-क्या हमारे कोर्स के कंटेंट के अंदर है। matrix एंड डिटर्मिनेंट्स है, जिसपे कि आपका जनरली आपके एग्जाम में क्वेश्चन जब कहीं पर आपके पास में आएगा तो यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। इस बात के मैंने वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क भी कर रखे हैं कि क्या-क्या आपको पढ़ना है, बट फिलहाल अभी आप पूरा ही पढ़ के चलो भैया, दोबारा इसका मतलब नहीं तो पूरा साल अब आपका खराब होगा। ये ध्यान ध्यान से समझ लीजिएगा इस चीज़ को। इस बार बैक सिर्फ छः महीने के लिए नहीं लगेगी, एक साल का आपका पूरा पीरियड खराब होगा। full syllabus लेके चलना, अब आप लोग रिस्क नहीं ले सकते हो, इंपॉर्टेंट के चक्कर में नहीं ले सकते हो। तो इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं और आपके पास में बेसिक कैलकुलस, कैलकुलस दो हैं, जिसमें कि आपके पास में मैथमेटिक फंक्शन और जैसे कि आप लीनियर, इसके बाद आप concept of the marginal analyse, elasticity concept, maximum and minimum problems, और साथ साथ में आपके पास पे एडवांस कैलकुलस है, पार्शियल डिफरेंशिएशन है, पार्शियल डेरिवेटिव में आपका सेकंड ऑर्डर है, होमोजेनिटी ऑफ फंक्शन है, तो ये सारी चीज़ें आपके पास में, यूलर थ्योरम है, तो ये सारी चीज़ें आपके पास में, मैक्सिमम एंड मिनिमम आपके पास में। तो ये देखिए इंटीग्रेशन आपके पास में बहुत सारे टॉपिक्स है बच्चे। mathematics ऑफ फाइनेंस की बात करें तो इसमें भी आपके पास में कंपाउंड इंटरेस्ट है, आपके पास में प्रेजेंट वैल्यू है, फ्यूचर वैल्यू है, आपके पास में सिंकिंग फंड, फंड है, और आपके एन्युटी का topic, present value of annuity, future value of annuity, जैसे सवाल एग्जाम में आते ही आता है, लेकिन बड़ा केस स्टडी बन करके आता है, तो उसको अंडरस्टैंडिंग के साथ में करना एक अलग बात है। तो इसलिए आपके पास में सिलेबस जो है कुछ इस तरीके से सिलेबस आपका है। और, और इसके बाद आपके पास में देखिएगा, ये बहुत mathematics ऑफ फाइनेंस का टॉपिक आप देखें कितना है, तो मैंने पहले बता दिया ना कि तीन महीने समय कम है इसको, ये एक साल की पढ़ने वाली चीज़ होती है, बट फिर भी तीन महीने में भी अगर आप अभी भी कल परसों का प्लान बना रहे हो तो फिर ये आपके लिए बहुत बड़ी समस्या बनेगी। लीनियर प्रोग्रामिंग एक यूनिट और आपके पास में है, तो इस तरीके से आपके पास में ये कुछ सिलेबस रहने वाला है। तो ये सी बी सी एस का जो सिलेबस है बिल्कुल वही ओरिएंटेड बैच आपको मिल रहा है, और इस बैचेस को आप टाइम पे अगर ले लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो अगर एक डेढ़ महीने अगर आप लेट हो जाते हैं लेने में तो मैं तो यही एडवाइस करूँगा उसका लेना ना लेना बात बराबर ही साबित होगी। तो थैंक यू बच्चे, थैंक यू सो मच। ये बैच स्टार्ट हो चुका है। अब आप कहेंगे कि सर कोर्स हमें कैसे मिलेगा, बच्चे आपको हम full course अवेलेबल करवा देंगे डे वन ही, जिससे कि आपको पास में आपकी अपनी स्पीड मैटर करती है और एक आपको गाइडेंस रहेगा कि भैया आप इस टॉपिक को इतने डेज में कवर कर लो और उससे रिलेटेड डाउट्स आप भेजो। फिर आपको गाइडेंस दूसरी दी जाएगी कि भैया इस टॉपिक इतने डेज में आप कवर कर लो, फिर उससे रिलेटेड डाउट्स आप भेजो। तो इस तरीके से आपके डाउट्स को पिक किए जाएंगे। तो आपको इस चीज़ को लेकर के अवेयर होना है। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।